नमस्कार, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी रुचिका मैम। बच्चों, आप आ, ई, उ, ए की मात्रा सीख चुके हो। आशा है आपको समझ आ गई होंगी। आज हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा, जिसका उद्देश्य है ओ की मात्रा को समझ पाना। बच्चों, बताइए मैंने कौन सा अक्षर और मात्रा लिखी है? जी हाँ, ओ और ओ की मात्रा। और क्या लिखा है? तोता। आपने देखा ओ की मात्रा की बनावट कैसे होती है? इसी प्रकार हम जिस भी व्यंजन को ओ का स्वर देते हैं तो उसका उच्चारण इस प्रकार होगा, जैसे म व्यंजन के साथ ओ की मात्रा तो बनेगा मो, त व्यंजन के साथ ओ की मात्रा तो बनेगा तो। यह है आपकी हिंदी की पाठ्य पुस्तक। अब आप अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक में पेज नंबर 11 पर दी गई ओ की मात्रा को समझेंगे। सबसे पहले आप आज की तारीख लिखेंगे। तारीख मतलब डेट। ओ की मात्रा। अब दिए गए शब्दों को मेरे साथ-साथ ऊंची और स्पष्ट आवाज़ में पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम इनको पढ़ते हैं। और, आओ, ओस, जाओ, बोला, देखो, मोर, तोता, बरसो, कोयल। अब हम पढ़ेंगे आओ गाएं। मोर देखो खेले होली, तोते की भी ढोलक बोली, ताता थैया ताता थैया, मिलकर खेले पूरी टोली, अब हम इसको जल्दी जल्दी गुनगुनाएंगे, ठीक है? आप भी मेरे साथ गुनगुनाओ। मोर देखो खेले होली, तोते की भी ढोलक बोली। ताता थैया ताता थैया, मिलकर खेले पूरी टोली। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगी और आपने मुझे सही सही उत्तर देने हैं। तो बताओ, मोर क्या खेल रहा था? हाँ हाँ, बताइए बताइए। अरे वाह, मोर होली खेल रहा था। सही जवाब। दूसरा प्रश्न है, तोते ने क्या बजाया? जी हाँ, ढोलक। अब हम करेंगे आओ करें साथ। नीचे दिए गए शब्दों के पहले अक्षर में ओ की मात्रा जोड़कर नए शब्द बनाइए। अब कुछ शब्द दिए गए हैं नीचे, आप इनमें ओ की मात्रा जोड़कर नए शब्द बनाएंगे। जैसे यहाँ लिखा है अ स अस, आपने इसमें ओ की मात्रा लगा दी तो ये बन गया ओस। इसी तरह आप इसको पूरा करेंगे और ओ की मात्रा को तीन से चार बार पढ़ेंगे। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।